हेलो एब्रिवन कवीता इजियर चैनल आपकी लिए नए वीडियो के साथ हाजिर है आज की इस वीडियो में न्यू ओनलाइन ड्रॉइंग एंड राइटिंग एंड एसे राइटिंग कंपेडिशन 2021 के बारे में हम डिसकस करेंगे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं पहले आप इंट्रोड्यूस होंगे इस कंपेडिशन से इंट्रोडक्शन ये वीडियो है एक नए ओनलाइन मल्टी कंपेडिशन 2021 के बारे में जिसको और्गनाइस किया है एक यूट्यूबर जिनके चैनल का नाम है कंपेडिशन एलल्ट इस इवेंट में पार्टिसिपेट करने के लिए कुछ भी फीस नहीं है एंट्री यहां पर फ्री ओफ कोश्ट है नाव कटेगरीज ओबलिक एक्टिविटीज की यहां पर आप किनकिन एक्टिविटीज का हिस्सा बन सकते हैं इस इवेंट में पार्टिसिपेट करने के लिए कुल तीन एक्टिविटीज को ए essay writing competition और handwriting competition एक special note भी यहाँ पर है participate आप कर सकते हैं एक से ज्यादा activity में ये ठीक रहेगा कोई भी restriction नहीं है now topic की आपको किस बिशय पर drawing handwriting और essay writing करनी हैं आप drawing handwriting या essay writing को किसी भी topic पर कर सकते हैं जो आपको अपनी पसंद से अच्छा या suitable लगे यहाँ पर कोई भी particular subject यानी बिशय नहीं है topic theme completely open है अब हम लोग जानेंगे drawing के rules नियम के बारे में drawing के लिए color रंग यानी medium किसी भी प्रकार का हो सकता है आप किसी भी sheet size paper को use करें अपने topic को draw करने के लिए जो भी आपने select किया हो और other materials को ले कर भी कोई restrictions नहीं है अब essay writing के rules नियम language यानी medium भाशा writing की होनी चाहिए English या Hindi सिर्फ ये दोनों भाशा ही allowed है maximum यानी अधिकतम essay को 200 शब्द में complete करें इससे ज्यादा का essay नहीं होना चाहिए handwritten और typed दोनों प्रकार के essays सम्मिट आप कर सकते हैं कोई भी sheet size paper यूज कर सकते हैं और सिर्फ simple image ही needed है कोई PDF फाइल ना send करें handwriting के rules यानी नियम इसके rules विलकुल ऐसे writing की तरह हैं जहां पर language यानी भाशा writing की English या Hindi होनी चाहिए handwriting maximum 200 शब्द में होनी चाहिए handwritten all typed दोनों format allowed हैं कोई भी sheet size paper allowed है और simple image ही send करनी है कोई PDF फाइल नहीं Now main instructions of this event यानी इस event के हम बिंदू निर्देश इस event में कोई भी plagiarized content copied work consider नहीं किया जाएगा भले ही आप एक से ज्यादा activity में part ले रहे हों लेकिन एक entry ही हर activity में आपके द्वारा submit होनी चाहिए यह YouTube चैनल लिंक जो आपको screen पर नजर आ रहा है इसको subscribe करना और इसमें subscribing screenshot लेना mandatory है और इसको आपको submit भी करना है इसके बिना आपकी entry accept नहीं होगी तो description में given link को जरूर subscribe करें unsubscribe बाद में ना करें क्योंकि अगर आप unsubscribe कर देंगे तो आपको ना तो कोई महत्पूंड notification मिलेगा और यह सबसे ज्यादा प्रभाव यह पढ़ेगा कि आपको disqualifies event से कर दिया जाएगा इस event का judgment criteria वैसे तो organizer के दुआरा अभी disclose नहीं किया गया है लेकिन यह पक्का है कि एक element जरूर होगा और वह element है creativity and originality अब जानते हैं इस competition event के period यानी timeline समय सीमा के बारे में कि एक अब तक चलेगा event की शुरुआत yesterday यानी 12 जुलाई 2021 से हुई है इसमें participate करने की last यानी आखरी तारीख है 23 जुलाई इसलिए जल्दी करें event के official results की announcement 29 जुलाई को की जाएगी so good luck in advance now next point is eligibility obligate categories of this event की यहां पर कौन participate कर सकता है इसकी योग यता इस event की सभी तीनों activities यानी drawing essay handwriting में participate करने के लिए कुल 4H categories announce की गई है screen पर typing mistake है teenage categories नहीं 4H categories है category A है 5 से 9 साल category B है 9 से 12 साल category C है 12 से 15 साल और category D है 15 साल और उससे ज्यादा rewards of this competition इस प्रतियोगिता के प्राइजेज हर category यानी श्रेंडी में तीन winners का चुनाओ किया जाएगा winners को यह following E-Prizes यानी electronic prizes दिये जाएंगे E-Certificate E-Cards E-Name Logos और भी much more अब जानते हैं कि आप participate इस event में कैसे कर सकते हैं participants के दुआरा सभी entries को इस email address पर mail किया जाना चाहिए sonia odichia 60 at the gmail.com इन सारी details के साथ name, name, age, उमर, category, number, selected competition, subscribing screenshot, city name, and contact number last one for more information ज्यादा जानकारी के लिए YouTube चैनल link description में और email ID है sonia odichia 60 at the gmail.com तो अगर ये information जरा भी useful लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें अपने friends के साथ related के साथ share करें और ऐसी informative वीडियो समय समय पर देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें साथ ही न्यू वीडियो की notification के लिए bell icon को all पर क्लिक करें और हाँ अपना feedback comment section में जरूर बताएं तो मिलते हैं फिर एक new latest update के साथ till then अपना बहुत ध्यान रखिए thanks for watching thanks to everyone